आज ही क्लास में हम बताएंगे कि हाउ तू कंफरम पीचिह इस फाल्टी और ओके तो इसके लिए मैं आपका एशबी का बॉर्ड लिया हूँ और डेल का बॉर्ड लिया हूं ये बॉर्ड मार्केट में बहुत ज्यादा चलता है और अपका टेकनिसन लगातार उसको बनाते रहते हैं दो दिन तीन दिन तक टाइम पर बाद करते हैं उसके बास जब नहीं बन और दृए आपका पीफ कि टो हम इसको ऐसा क्या tips तो हम दो से mute में हम ये पता कर पाएंगे कि सबसे पहले तो यह है कि आप चालर कडिशंट्री में कि पना देख लगाए इसा 19.53 जैसे इसको मैं लगाता हूँ यहां पर देखिए जैसे इसको मैंने लगाया यहां पर देखो लाइट ग्लोव हुआ लाइट ग्लोव होने के बाद आपका एंपियर कितना तक जा रहा है आपका 0.108 कोई लोड नहीं ले रहा है ठीक है कहीं पर भी कोई यहां पर हम चूते हैं तो आपका normal temperature ही लगता है यह confirm हो जाता है कि PCH और कोई भी आपका component यहां पर खराब नहीं है अगर यह एंपियर एकदम से बढ़ जाता है अचानाक बढ़ जाता है ठीक है तो कहीं न कहीं पर कोई न कोई short circuit है देखिए इस case में क्या होता है आपका डल के बाद समार पास बोड है यहां पर देखिए जैसे इसको लगाता हूं मैं और एंपियर की और ध्यान देखिए कितना हो र रहा है ठीक है जबकि थोड़े दिए रूपता उसके बाद अगर बढ़ता तो यह बोर्ट चाल रहता है लेकिंए यहां पर क्या करते हैं जैसे इसको लगाते हैं और यह कितना पहुँत पहुत जाता है और इसको यदि हम छूते हैं हहां पर देखिए इसको यदी हम छूत कितना दिखा रहा है 30 के आसपास दिखा रहा है और यहाँ पर हम देखते हैं यहाँ पर देखो आपका बढ़ती जा रहा है यह देखें 35 ऐसे आपका बढ़ जाए गई देखो 39 के आसपास हो गया ठीक है तो यह आपका लगातार बढ़ रहा है ठीक है तो इसका मतलब यह है ठ खराब हो चुका है यह पहला केस है ठीक है अब दूसरा केस यह है कि यहां पर इस बोड में यह आपका डैल का बोड है इस बोड में देखे आपका पांच और तीन का यहां पर आपका क्वायल लगा हुआ है इस पांच और तीन के क्वायल को यह हम चेक करते हैं तो यहां पर यहां पर पता चले जाएगा कि आपका कहां पर फार्ट है है यहां पर देखे आपका यहां पर कोई भी बीट नहीं दिया और इस section में ने देखते हैं तो यहां पर आपका वीप देना तो दूसरी बात यहां पर आपका DC to DC IC है, यहां पर भी आप चेक कर सकते हैं, यहां पर भी देखिए आपका, अब DC to DC IC के हमें हैं पर डाइग्राम दिखाता हूँ, यहां पर मैंने क्या किया आपका, इसकेमेटिक डाइग्राम में यू थे 6-0-1 किया और यहां पर क्याकिए इसको साच मारा, यह देखिए आपका, यह आपका IC लिग रहा है, यहां पर आपका IC में यह वाला जो पीन है, पहला नमबर का पीन है, यह पांच वर्ड़ वाला आए है, यहां पर तो आपको कोई भी भीजागी नहीं के रहा है अब इस सेक्षम में आपको बीजनाई स्टाट कर दिया चैके है। यह थक्जागी है, और फो है, यह इंक में हो टैका 3-9 वाला लां आयं इसके हैं, करते यह सबसे पहले मैं यहां पर लिखता हूं सबसे पहले मैं यहां पर लिखता हूं अब यहां पर देखे SPI 25 मैंने सर्च किया सर्च करने के बाद देखें यहां पर आपको दिख रहा है यह पिन नमबर एक दो तीन चार और आठ साथ चे पांच ऐसे रहे दिख रहा है तो सबसे पहले हम यहां पर क्या करेंगा आपका पिन चेक करते जाता हैं कि एक नमबर का पिन जो आप CS है ठीक है क्या यह सॉट है यहां पर देखिए बिल्कुल यहां पर आपको कोई स्वाट ने दिखा रहा है दो नमबर का पिन यहां पर सॉट दिखा रहा है ठीक है तीन नमबर का पिन भी यहां पर सॉट दिखा रहा है और चौथा नमबर का पिन तो सॉट हो यहां पर पर दिखा रहा है कि इसका मतलए यह थो कंफर्म हो गया कि हमारा बैऑर्वस के आपका इन पीनों पर यह नहीं दिखाना चलिए लेकिन यहां पर शॉट दिखह रहा है तो हम बोकेशम में देखते हैं यहां पर क्या यह उप यहां पर देखिए आपको एक नमर में तो कोई शॉर्टिंग दिखा रहा है दो नमर में भी कोई शॉर्टिंग नहीं तीन नमर भी कोई शॉर्टिंग नहीं और यहां पर आपका चेक करते हैं यहां पर भी कोई शॉर्टिंग नहीं यहां पर भी कोई शॉर्टिंग नहीं औ तो अब अपने को यह confirm करना है यहां पर, जैसे इस board में, दो नंबर के pin में आपको यहां पर sorting दिखा रहा है, लेकिए, यह दो नंबर के pin में यहां पर sorting दिखा रहा है, अब यह दो नंबर के pin में, क्या है यहां पर देखिए, इस sections को देखिए, इस दो नंबर के pin में, आपक SPI और SO और यहाँ पर मैंने क्या सर्च दिया आपका R जैसे इसको मैं क्या कि आपका सर्च हिया तो यह SKT 25 DY लिखा है ठीक है यह सिंबोल आपका present नहीं है आपका दिखा रहा है इस परकार कि सिंबोल को यदि पढ़ना हो ठीक है तो हमको आप contact करें आपको बताएंगे और यहाँ पर आपका देखिए यह आपका कहाँ पर जा रहा है as well मतब आपका CPU पर जा रहा है सिधा CPU के आपका कहाँ पर जा रहा है AA4 मतलब R1809 इस सेक्षन में जा रहा है तो इसको तो हम यहाँ पर open नहीं कर सकते आपका location कहाँ पर देखिएगा कि इसको हम बोर्ड भी उसे देखते हैं बोर्ड उसे कैसे देखेंगे यहाँ पर यहाँ पर देखिए आपका क्या लिखा है नंबर R1809 तो यहाँ पर मैंने सर्च मारा इसको बड़ा कर लिए एक बड़ा सा R1809 जैसे सर्च किया यहाँ पर आपका location दिखाएगा देखिए R1809 दिखा रहा है यहाँ से बड़ा करके देखिए यह आपका है तो CPU के पास में यहाँ पर दिया हुआ देखिए Just a CPU के पास में देखिए ठीक है कहाँ पर देखिए आपका यहाँ पर देखिए यह आपका यहाँ पर क्या है आपका कौँस लाइन ये लाइन में आपका क्या है आपका यहाँ पर कोई resistance नहीं लगा हुआ है डायेक्ट आपका एक जंपर दे दिया हुआ यहां पे तो हम इसी को देखते हैं यहां पे इसको तो हम अटा नहीं सकते हैं तो हम क्या करेंगा आपका जो दूसरा लाइन जो है वो कहां पर गया है इसको search माल लेते हैं तो इसको search करते हैं दूसरा लाइन को यह यह आपका कहां पर गया है SIO चिप पे SIO चिप पे रेखें ठीक है SPISOR करके यहां पर दिया है R2423 हम इस resistance को यदि निकाल देते हैं तो आपका SIO से connections क्या हो जाएगा? Disable हो जाएगा. जैसे SIO से connections disable होगा, उसके बावजूद भी अगर बीप मार रहा है, तो इसका मतलब क्या है आपका? हमारा PCS खराब है. ठीक है? तो दिखते हैं, इसको जल्दी से आपको तो दीख रहा है, यहाँ पर रापका 2-4-3 जीख रहा है. मैं इसको क्या करता हूँ? कट आप करता हूँ, SIO से इसको disconnect करता हूँ. तो देखिए आपका Siio से कैसा het continue करता है? आज इसको दिखता हूँ, इसको पागळा यहाँ पर. ये इसको एक किनारे में आप लगा लो इसको ताकि आपके इसका रजिस्टेंस है वो गुमे मत अगर हम इस रजिस्टेंस को निकाल के दूसरे तरफ रख देते हैं तो क्या होता है आपका प्रजिस्टेंस गुम जाता है फिर उसको खोगे इसमें भी टाइम बरबाद होता है तो जितना भी हो सके हमको टाइम कम से कम बरबाद करना है अब देखे हमारा यह कनेक्शन सो डिसेबल हो गया अब इस लाइन को चेक कर लेते हैं यहाँ पर इदर वाला लाइन क्या है आप अव का पीची खराब है तो इस प्रकार से हम करते हैं कि खराब है कि नहीं है अब सेगन कर्दिशन में यह देखते हैं आपका बोर में जो यहां पर देखिए यहां पर देखिए यहां पर मैंने यूसी टू निकाल लिए देखो साइच करके इधर देखिए और यह यूसी टू निकालने के अर यह आपका पी np 2 िच्वी सप्लाई की पर जुआ का teen नबेटी एक आसाइओ चिप में जाती थी और दूसरा को पर जाती थी मैंने यहां रखा और यहां पर पिन नमबर 8 यहां पर दे किया आपका दे रहा है यहा पर देखाएं टिक्वान का तो यहां पर आपका ब्ल दिर यहां जो मिलां है अटिया इसका मतलब और क्या लिखूंगा मैं प्लस ट्री वी ठीक है एस पी आई ऐसा लिखा और सच कर दिया तो देखिए सबसे पहले आपका कहां पर जा रहा है यह डारेक्ट आपका कहां पर जा रहा है इसको मैं बड़ा कर रहा है और यह आपका कहां पर जा रहा है और दूसरा सप्लाई कहां पर जा रहा है कि अधिक ये स्प्लाइड जो है आपका सीपूप अधिक है हम साच करेंगे देख लिए पूरा यह सब्भाई डारेक्ट आपका कहा पर जा रहा है सीपूप आ रहा हैं तो अब हम यह कंफर्म हो गया कि हमारा क्या है पी सीट कराब हो चुका है याप ब्राउंट है तो का झाय करे लिए हैं आ यहां पर आपका पीट यहां पर प्रेए रहा है यहां पर बीटол ले रहा है ले रहा है यहां पर इक्दम याद का व्राउंड है इसकी फार है आपका कोई भी नहीं दे रहा है तो इससे बोर्ड पर आपका कोई भी भी नहीं दे रहा है। इस प्रकार से हम कंफर्म करता हैं कि आपका PCH 100% Сौर्ट यहां पर इस बोर्ड पर अपने को उतना टाइम बरबाद नहीं करना है· ठीक है अगर बोलता है कि आपका PCH लगाना है तो उसका इक कीमत बताइए जो भी चार्जिस है ठीक है आप PCH को भी रिप्लेश्मेंट कर सकते हैं ठीक है लेकिन आपका सबसे पहली कंडिस्टन्स में आपको PCH पाल्ट है या नहीं है ठीक है इसके लिए आपको कंफर्म करने के लिए यह आवेश्यक टेस्टिंग है ठीक है ओके थैंक्यू